कि हाई गाईज हाई अब डोक्टर नजीफ अली एंड यू आर वाचिंग ड्रीम डॉक्टर ओफिशियल तो आज अपन बात करने वाले हैं नीट के कैंसलेशन और यह पॉस्पॉन्मेंट यह दोनों दोनों पॉइंट पर आज हम डिसकूस करने वाले हैं तो यह निउस कहां स जाए और तो यह क्यों कैंसल होना चाहिए तो यह इंडिया के टॉप एजुकेशनिस्ट हैं उन लोग ऐसा सजेस्ट कर रहे हैं कि जो नीट जी और CLAT के जो एक्जाम है इनको कैंसल करके वो 12 यानि बोर्ड के मार्क्स के बेसिस पर सीट्स डिस्ट्रिबूट कर दें तो ऐसा कंप्लिटली अनफेर होगा ठीक है एक हैं डॉक्टर आर मुराली उन्होंने भी ऐसा सजेस्ट किया था और एक हैं भी विजेंदरम मनी उन्होंने ऐसा कहा है कि इट विल बी मोर एप्रोपिरेट तो कंसीडर स्कूल बोर्ड एक्जाम स्कॉर्स देन इंट्रेंस एक्जाम तो मुझे यह लग रहा है कि यह कंप्लिटली अनफेर है क्योंकि हम लोग बोर्ड से ज़्यादा प्रिपरेशन करते हैं नीट के लिए जही के माक्स बने हैं जो पहले 12 की हैं तो यह मतलब यह सही नहीं है यह पॉइंट टिक है यह कंप्लिटली अनफेर है और आई डोंट तिंक कि ऐसा कुछ होगा ऐसा नहीं होना चाहिए गर्मेंट भी इस बात को कंसीडर नहीं करेंगे बट अगर बहुत जादा लोग सजेस्ट कर लगेंगे तो फिर पता नहीं और दूसरा पॉइंट यह था कि नीट के पॉस्पनमेंट को लेके तो अभी रिसेंटली ट्वीटर पर यह ट्रेंडिंग में था नीट के पॉस्पनमेंट को लेके तो मुझे लग रहा है कि कंसीडर किया जा रहा है आप लोग के बातों को औ और जो आप लोग के लिए बेस्ट हो ऐसा कुछ दे न्यूस ठीक है तो मुझे भी ऐसा लग रहा है कि पॉस्पॉंड होना ही बेतर है और मैं आप लोग से यह कहना चाहूंगा कि देखो अपना पढ़ाई का भी मत कमजोर करो अपनी जो मैनत है अपनी जो लगन है जिस लगन से अब तक करते हैं हो आप प्रिपरेशन उसी लगन से आप आगे भी करते रहो क्योंकि एक्जाम तो होना है ठीक है एक्जाम होगा तो अब आप इस बात को प्लस पॉइंट में लेके चलो कि आपके पास एक्स्टा टाइम है और आप इसका फाइदा उठाओ ठीक है ऐसा ह अच्छे से महनत किया उनका निकल गया नीटो में सेलेक्शन हो गया तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि न्यूस तो आते जाते रहेंगे और बहुत सारी चीजें होती रहेगी बट आप अगर महनत करोगे आपको सीट मिलेगा तो यह आपके लिए पर्मानेंट रहेगा ठीक ह गुद लग और जैसे ही कुछ न्यूस आता है तो मैं आप लोग को बताऊंगा और कुछ भी आप लोग को कुछ भी पूछना हो डू टेक्स में इंस्टाग्राम टेक्स्ट हीर इन यूट्यूब ओके गुद लग एंड पढ़ते रहो लगन से पढ़ते रहो